नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका Sushil Tiwari और गाजीपुर जिले से दो खबरें इस समय आ रही हैं। पहली खबर है मरदह थाना से, जहां पर ट्रक ड्राइवर को लूट लिया जाता है और लूटने के साथ चौवन हजार रुपए शातिर अपराधी लुटेरे लेकर भाग जाते हैं और 24 घंटे के अंदर गाजीपुर की पुलिस ने धर दबोचा है। और दूसरी खबर आ रही है हनुमान प्रजापति से जुड़ी हुई, जो कि एक बहुत बड़ा हाई वोल्टेज ये ऐसा मामला आ चुका था, पुलिस के लिए टेढ़ी खीर थी, क्योंकि जब गाजीपुर के एसपी थे रोहन बोत्रे, उसी समय बड़ा मुद्दा बनकर यह उभरा था। ओमवीर सिंह जब आए तो इनके संज्ञान में भी था कि आखिर हनुमान प्रजापति के बच्चे कहां चले गए। हनुमान प्रजापति और उनकी पत्नी यह आरोप लगा रहे थे कि हमारे बच्चे को किसी ने अगवा कर लिया है, लेकिन आज गाजीपुर की पुलिस ओमवीर सिंह के सामने बच्चों को माता-पिता के सामने आज बच्चों को रखा गया और सामने बच्चों ने ही लगा दिया आरोप हनुमान प्रजापति पर कि हम डर के मारे भाग गए थे, बच्चे पढ़ने में कमजोर थे। इसके साथ ही दूसरी जो बड़ी खबर आई, बड़ी वारदात आई मरदह थाना से जुड़ी हुई, जहां पर गाजीपुर की पुलिस ने कर दिया बहुत बड़ा काम। लुटेरों ने ट्रक ड्राइवर से चौवन हजार रुपए लूट लिए थे, लेकिन लूटने के बाद 24 घंटे के अंदर ही इस सनसनीखेज वारदात पर गाजीपुर की पुलिस ने, बुलडोजर बाबा के पुलिस ने मोहर लगा दिया और पकड़े गए दोनों शातिर अपराधी। इसके साथ जिस मोटरसाइकिल का उन्होंने इस्तेमाल किया था उसे बरामद कर लिया गया। इसके साथ ही एक अदद तमंचा, कारतूस भी पुलिस ने बरामद किया। गाजीपुर जिले से दो बड़ी खबरें आईं। पहली खबर थी मरदह थाना से, जहां से ट्रक ड्राइवर को लूट लिया गया था, और दूसरी खबर आई हनुमान प्रजापति से जुड़ी हुई। और दोनों ही खबरें आज गाजीपुर जिले में प्रमुखता से इस समय viral हो रही हैं। मैं जरूर चाहूंगा मेरे वीडियो को देखें और बताएं कैसा है। गाजीपुर की ताजा तरीन खबरों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट बॉक्स में भी बताएं। मैं वीडियो लाने की कोशिश करूंगा। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय, वंदे मातरम।